नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय school of social work SOSW HIV और परिवार शिक्षा में प्रमाण पत्र CAFE. BFE 102 परिवार शिक्षा के मूल तत्व। ब्लॉक एक परिवार शिक्षा। इकाई एक परिवार जीवन की संकल्पना। एक दशमलव शून्य उद्देश्य। इस इकाई में परिवार जीवन के बुनियादी पहलुओं के बारे में पढ़ाना व जानना शामिल है। परिवार जीवन शिक्षा का परिचय नामक इस पाठ्यक्रम में परिवार से संबंधी कुछ मूलभूत संकल्पनाओं को स्पष्ट करना एक प्रमुख उद्देश्य है। इस इकाई को पढ़ने के पश्चात आप समाज की मूल इकाई के रूप में परिवार की संकल्पना को समझ सकेंगे। परिवार का अर्थ, विवाह और संबंधों के महत्व से अवगत हो सकेंगे और पारिवारिक मूल्यों और बंधन की संकल्पना को जान सकेंगे। एक एक प्रस्तावना। कई सामाजिक विचारक परिवार को समाज की आधारशिला मानते हैं। अनंत काल से एक वयस्क पुरुष का वयस्क महिला के साथ विवाह परिवार की रचना का आधार रहा है। यही परिवार है जिसमें बच्चे पैदा होते हैं, उनका लालन पालन होता है और उन्हें शिक्षा दी जाती है। वर्षों से विश्वव्यापी समाज परिवार प्रतिमानों में होने वाले परिवर्तनों के साक्षी हैं। प्रगति और सुधारों के माध्यम से जीवन शैलियों में आमूल परिवर्तन होते आ रहे हैं। वैश्वीकरण और उपभोक्तावाद के वर्तमान परिदृश्य से परिवार और घरों के रूपों में विविधता आई है। इन परिवर्तनों के साथ साथ सामाजिक समस्याएँ और व्यक्तिगत परेशानियाँ निरंतर बढ़ती जा रही हैं। पिछली पीढ़ियों ने परिवार जीवन के क्षेत्र में हो रहे परिवर्तनों और कई उन्नत देशों के जीवन शैलियों की कल्पना भी नहीं की होगी। कई देशों के लोग वर्तमान परिवार जगत को द्वितीय विश्व युद्ध से पहले के परिवार जगत से बहुत भिन्न रूप में देखते हैं। फिर भी सामाजिक संगठनों की बुनियाद के रूप में परिवार और विवाह की संस्थाओं का अस्तित्व विद्यमान है। इस इकाई में हम भारतीय संदर्भ में सामाजिक जीवन की प्राथमिक संस्थाओं के रूप में विवाह की संकल्पना और उसके अर्थ के संबंध में विस्तार से चर्चा करेंगे। हालाँकि कई विदेशी समाजों में परिवार के स्वरूप में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन देखे जा सकते हैं, फिर भी अधिकांश भारतीय पारंपरिक पारिवारिक जीवन, संस्कृति और परंपराओं से बंधे हैं। यह आने वाली कई पीढ़ियों तक लंबे समय तक बना रहेगा। अतः परिवार जीवन के बुनियादी पहलू और अपने समाज के उत्तरदायी नागरिक बनाने में इसकी संपन्नता की जाँच करना संगत होगा। एक दो परिवार और विवाह की सामाजिक संस्थाएँ। परिवार किसी भी समाज की मूलभूत इकाई होती है। परिवार के अंतर्गत माता-पिता और बच्चे आते हैं। माता-पिता व बच्चों के साथ परिवार जीवन में स्थिरता सारे मानव समाज और उसके दीर्घकाल तक बने रहने का मूल तत्व बटा सार है। विश्व भर के हर समाज में इस आधारभूत इकाई को सुरक्षित रखने के लिए विवाह की पवित्रता, उसका स्थायित्व, परस्पर स्नेह प्रमुख शक्तियाँ हैं। कई समाजों और संस्कृतियों में किसी भी अन्य विचार को अत्यधिक महत्व देने वाले व्यक्तिगत अधिकारों की प्रमुखता के संबंध में काफी चर्चाएँ बटा विचार विमर्श हो रहे हैं। पारस्परिक दायित्वों पर आधारित समाज के जनहित को संवर्धित करने के प्रयास किए जा रहे हैं और व्यक्तिगत अधिकारों पर बल देना धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। विवाह और परिवार के परंपरागत और प्राचीनतम संस्थानों पर इसके क्या नकारात्मक परिणाम होंगे, इस पर विचार किए बिना उपभोक्तावाद और वैश्वीकरण के इस युग में यह प्रक्रिया व्यक्तिगत आज़ादी और पसंद पर पूर्ण बल की ओर अग्रसर हो रही है। ऐसी प्रक्रिया के सामुदायिक जीवन और शांति व स्थिरता बनाए रखने के पारस्परिक बाध्यताओं और दायित्वों पर आधारित राष्ट्रों की दीर्घकालिक उत्तरजीविता पर नकारात्मक प्रभाव भी पड़ेंगे। मूलभूत संकल्पनाएँ। इन महत्वपूर्ण और अनिवार्य सामाजिक संस्थाओं पर आगे चर्चा करने से पहले यह उपयुक्त होगा कि हम परिवार, नातेदारी, सगोत्रता और विवाह की आधारभूत संकल्पनाओं को परिभाषित कर लें। परिवार। कई समाजशास्त्री परिवार को समाज की आधारशिला मानते हैं। जॉर्ज पीटर मर्डॉक के अनुसार परिवार एक सामाजिक समूह है, सामान्य निवास, आर्थिक सहयोग और प्रजनन इसकी विशेषताएँ हैं। इसमें दोनों लिंगों के वयस्क शामिल हैं। इनमें से कम से कम दो सामाजिक रूप से अनुमोदित लैंगिक संबंधों को बनाए रखते हैं। अपने या गोद लिए एक या अधिक बच्चे हो सकते हैं। इस परिभाषा के अनुसार परिवार के सदस्य एक साथ रहते हैं, संतति पैदा करते हैं, मिलजुल कर काम करते हैं और एक साथ संसाधनों को जुटाते बटा एकत्रित करते हैं। वयस्क पुरुष व महिला अपने समाज विशेष के मूल्यों के अनुसार लैंगिक संबंध स्थापित करते हैं और संतान पैदा करते हैं। एंथोनी गिडेंस के अनुसार परिवार व्यक्ति का वह समूह है जो प्रत्यक्ष रूप से जुड़ा होता है और जिसके वयस्क सदस्य बच्चों की देखरेख का दायित्व लेते हैं। कंसाइज ऑक्सफोर्ड शब्दकोश में परिवार का वर्णन माता-पिता व बच्चों के समूह या घर के सदस्य विशेष के रूप में माता-पिता व उनके बच्चे के रूप में किया गया है। सगोत्रता बटा रिश्तेदारी।
सगोत्रता का शब्दकोश में अर्थ है रक्त संबंधी। सगोत्रता दो प्रकार की हो सकती है। आय वैवाहिक संबंधों के जरिए, टू पीढ़ी की वंशावली के जरिए जो रक्त संबंधियों को जोड़ती है, जैसे कि माता और पिता की ओर से सहोदर संतति इत्यादि। इस तरह सगोत्रता के अंतर्गत या तो आनुवंशिक वंशावली होती है या विवाह से प्रारंभ वंशावली होती है। संक्षेप में परिवार रिश्तेदारों का समूह है। सिलवाल फोर्ड शब्दकोश के अनुसार विवाह महिला व पुरुष के इस बाम बहने और असर। एक बच्चे उत्पन्न करने के लिए एक कानूनी संगम है। इस कानूनी संगम को समाज, राज्य और धर्म, उनके लिए जो धर्म में विश्वास रखते हैं और उसका अनुसरण करते हैं, की मंजूरी प्राप्त होती है। विवाह पुरुष और महिला का होता है, न कि लड़के और लड़की का। प्रत्येक समाज, राष्ट्र के निर्धारित मूल्य होते हैं जो वयस्कावस्था को परिभाषित करते हैं। भारत में महिला व पुरुष के विवाह की निर्धारित उम्र क्रमशः 18 वर्ष और 21 वर्ष है। विवाह एक सामाजिक संस्था है जो विवाहित पुरुष व महिला को पति-पत्नी के रूप में एक साथ रहने की अनुमति प्रदान करती है। यह आशा की जाती है कि पुरुष व महिला मात्र एक साथ न रहे बल्कि एक साथ रहते हुए बच्चे भी पैदा करें। एंथनी गिडसंज के अनुसार विवाह को सामाजिक रूप से स्वीकृति और दो वयस्कों के बीच अनुमोदित यौन संगम के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। परिवार, सगोत्रता और विवाह के बीच अंतःसंबंध। पुरुष व महिला विवाह कर लेने के उपरांत एक दूसरे के सगोत्र रिश्तेदार बन जाते हैं। यह विवाह बंधन विभिन्न रिश्तेदारों को एक साथ जोड़ता है। माता-पिता, दादा-दादी, नाना-नानी, बहन, भाई, चाचा-चाची और अन्य रक्त संबंधी विवाह के जरिए साथी, पति-पत्नी के रिश्तेदार बन जाते हैं। विवाह महिला और पुरुष के बीच एक स्थायी व पुष्ट बंधन है जो शेष जीवन के लिए पति-पत्नी बन जाते हैं। यह वैवाहिक मिलन उनके लिए बच्चों के जन्म और स्थायी एवं स्नेहपूर्ण देखरेख करने वाले परिवेश को सुनिश्चित करता है। पारिवारिक संबंध व्यापक सगोत्र समूहों में पाए जाते हैं। हमें परिवार के सदस्यों की संख्या के आधार पर प्रायः परिवारों के दो सामान्य रूप देखने को मिलते हैं। आय मूल परिवार और टू विस्तृत या संयुक्त परिवार। मूल परिवार में माता-पिता और बच्चे अपने या गोद लिए हुए दत्तक होते हैं।
विस्तृत परिवार या संयुक्त परिवारों में अपेक्षाकृत ज़्यादा सदस्य हो सकते हैं, जो रक्त संबंधी होते हैं, जैसे दादा दादी, माता पिता, माता पिता के भाई और बहन, उनके पति पत्नी, बच्चे, नाती इत्यादि। भारत जैसे तेज गति से परिवर्तनशील समाज भारत में मूल परिवार शहरी क्षेत्रों में आम है, जबकि संयुक्त परिवार प्रायः गाँवों में ज़्यादा पाए जाते हैं। अधिकांश मामलों में ऐसा देखा गया है कि माता-पिता अपने विवाहित बच्चों के साथ रहते हैं, फिर भी भारत के शहरी केंद्रों में वृद्धाश्रमों की दो कारणों से वृद्धि हुई है। आय, छोटे परिवार की प्रवृत्ति, कम बच्चे पैदा करना और टू नौकरी की तलाश या पति पत्नी नौकरी के कारण अपने अपने मूल स्थानों से देश या देश से बाहर बच्चों, वयस्कों का स्थानांतरण। एक। तीन। संयुक्त राष्ट्र घोषणाओं में परिवार की संकल्पना। संयुक्त राष्ट्रों द्वारा 1948 में मानवाधिकारों की विश्वव्यापी घोषणा मानवता की जीत थी। यह घोषणा व्यक्ति की गरिमा पर आधारित है और विभिन्न देशों के व्यक्तियों और अपने प्रत्येक सदस्य के लिए सम्मान को संवर्धित करती है व उसकी रक्षा करती है। मानवाधिकारों की यह घोषणा आगामी सभी मानवाधिकार सभाओं और दस्तावेजों के लिए प्राधिकृत आधार है। पूर्ण आयु, वयस्क के किसी भी पुरुष और महिला के लिए विवाह के अधिकार को मौलिक मानव अधिकार के रूप में परिभाषित किया गया है। परिवार को समाज के सहज और मौलिक समूह बटा इकाई के रूप में परिभाषित किया गया है और वह समाज तथा राष्ट्र द्वारा सुरक्षा प्रदान किए जाने का अधिकार रखता है। घोषणा के प्रस्तावना के प्रारंभिक वाक्य हैं कि ये मानव अधिकार अंतर्निहित, सहज और अदेय है और हमारी मानव गरिमा से बंधे हैं। यह नोट किया जाए कि इन मानव अधिकारों का आधार मानव गरिमा है। इन्हें राजनैतिक इच्छा या बहुमत के निर्णयों से बदला नहीं जा सकता। ये प्राकृतिक कानून राजनीति से ऊपर, पहले और राजनीति से अलग हैं। ये राष्ट्रीय कानूनों से ऊपर है और कोई भी राष्ट्र ऐसे कानून नहीं बना सकता जो इसमें बदलाव कर सके। यह संयुक्त राष्ट्र घोषणा सभी मानव अधिकार दस्तावेजों का खोत है और जीवन विज्ञान पर आधारित प्राकृतिक परिवार की सुरक्षा करती है। वयस्क पुरुषों और महिलाओं को विवाह करने और परिवार बनाने का अधिकार है। अनु सोलह। परिवार समाज की मौलिक इकाई है और विशेषाधिकारों और राजनीतिक सुरक्षा का हकदार है। परिवार और बच्चों के अधिकारों संबंधी सूत्रों को यूरोपियन को court of human rights E C H R उन्नीस सौ पचास और international covenant on economic, social and cultural rights उन्नीस सौ छियासठ जैसे कानूनी रूप से बांधने वाली कन्वेंशनों में दोहराया गया है। परिवार व्यक्ति की पूर्ण शान के राह में उसकी मान्यता व विकास के लिए उत्कृष्ट सर्वाधिक अनुकूल और अद्वितीय स्थान है। परिवार में ही मानव विकास के प्रथम प्रयासों की पहल की जाती है और शिक्षा और मानव प्रोन्नति की प्रक्रिया यहीं से शुरू होती है। जिस व्यक्ति की परिवार में यह प्रारंभिक दिशा विन्यास नहीं मिलता उसे मानव अपेक्षित पूर्णता प्राप्त करने की राह में बहुत बाधाएँ आती है, जिसके कारण वह व्यक्ति कहलाता ती है। परिवार समाज का आधार है। समाज में व्यक्तियों के मानव विकास के लिए मानव अधिकारों के प्रति सम्मान होना जरूरी है। समाज में व्यक्तियों के मानवीय विकास के लिए मानवाधिकारों के प्रति सम्मान अनिवार्य। इन मानव विकास मूल्यों में जीवन, स्वास्थ्य, ज्ञान, कार्य, समुदाय, धर्म और संस्कृति शामिल है। परिवार व्यक्तियों का लघुतम समुदाय है। परिवार के अनिवार्य मूल्य केवल तभी प्राप्त किए जा सकते हैं जब महिला और पुरुष दोनों विवाह में एक दूसरे को पूर्णतः समर्पित कर दें, स्नेह व प्यार के समुदाय को स्वीकार कर लें, प्रजनन बटा सृष्टि में नवजीवन के उपहार को पूरी तरह स्वीकार करने के इच्छुक हों और संतान की शिक्षा का दायित्व लेने के लिए तैयार हो। माता-पिता बच्चे को ऐसा घर, माहौल प्रदान करते हैं जिसमें बच्चा पल बढ़ सके। वे सभी अधिकार जो व्यक्ति के रूप से विकसित होने के लिए प्राकृतिक रूप से अनिवार्य है, वे अत्यधिक प्रभावी ढंग से परिवार में वास्तविक बन जाते हैं। अपने स्वरूप में ही परिवार अधिकारों का विषय मानव समाज का बुनियादी अवयव और पूर्ण मानव विकास में एक सर्वाधिक अनिवार्य शक्ति है। परिवार की सामाजिक मध्यस्थता के महत्व को नकारा नहीं जा सकता। परिवार जीवन का आश्रय स्थल है। यह मात्र मानव यथार्थता न होकर उससे कहीं अधिक है। यह वह स्थान है जहाँ अस्मिता के साथ व्यक्ति अपने लिए रह सकता है। यदि परिवार मानवाधिकारों द्वारा सुरक्षित व विशेषाधिकार युक्त है, तो वे हर समय व हर स्थान पर वैध है। समाज की उत्तरजीविता विवाह और परिवार की ठोस संस्था पर निर्भर करती है। जब परिवार की परंपरागत संरचना समाज से लुप्त हो जाएगी तो लोग इस बात से अनभिज्ञ होंगे वे किसके बारे में बात कर रहे हैं। अतः परिवार को किसी भी तरह से अपना विशेषाधिकृत राजनीतिक समर्थन नहीं खोने देना चाहिए। यदि यह समर्थन खो जाएगा तो समाज भीतर से ही नष्ट हो जाएगा। परिवार की ऐतिहासिक संकल्पना को लुप्त नहीं होने देना चाहिए। यदि ऐसा हो जाता है तो इस विद्यमान संकल्पना को बनाए रखना बटा जीवित रखना बहुत कठिन हो जाएगा। राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तरों पर परिवार की संकल्पना को पुनः परिभाषित करने के प्रयास किए गए। कानूनी, न्यायिक तथा संसदीय क्षेत्र में भी इस संदर्भ में प्रयास किए गए हैं। सार्वजनिक विचार विमर्शों से भी ऐसे प्रयास को बल मिला या समझना जरूरी है कि राजनीतिक बहुमत मानव अधिकारों को नहीं बदल सकती। वे अदेय और जन्मजात है। मानव की गरिमा के फलस्वरूप है, न कि कुछ राजनीतिक निकायों द्वारा प्रदान किए गए हैं। बच्चे के अधिकार पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन उन्नीस सौ नवासी सम्मेलन के प्राक्कथन में वर्णित है कि समाज के मौलिक समूह के रूप में और परिवार के सभी सदस्यों, विशेष रूप से बच्चों की वृद्धि व कल्याण के लिए प्राकृतिक परिवेश के रूप में परिवार में आवश्यक सुरक्षा और सहायता का सामर्थ्य होना चाहिए ताकि वह समुदाय के भीतर अपने उत्तरदायित्वों को पूरी तरह स्वीकार कर सकें। मान्यता प्रदान करता है कि बच्चे के अपने पूर्ण एवं संयत विकास के लिए परिवार में एक खुशहाल, स्नेहपूर्ण और परस्पर समझ रखने वाले माहौल में पलना बढ़ना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अनुसार बच्चों को अपने जैविक माता-पिता के बारे में जानने और उनके साथ रहने का अधिकार है। यदि ऐसा संभव न हो तो उन्हें अनुकूली माता-पिता के साथ रहने का अधिकार है, जो यथासंभव हद तक उनके सगे, स्वाभाविक माता-पिता के समरूप होते हैं। इसके अतिरिक्त बच्चे का हित सर्वोत्तम है जो बच्चों के अधिकारों से संबंधित सभी मुद्दों को नियंत्रित करेगा, न कि वयस्कों के हित को ध्यान में रखा जाएगा। बच्चों के अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन और संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार घोषणा दोनों में परिवार के महत्व की चर्चा की गई है। परिवार के अंतर्गत माँ, पिता और बच्चे आते हैं। यह सभी समाजों में एक स्वाभाविक संस्था है। समाज इसे परिवार को समर्थन देने को बाध्य होता है क्योंकि यह अद्वितीय रूप से बच्चे पैदा करता है और उनका लालन पालन करता है। माँ एवं बच्चों को विशेष राजनीतिक समर्थन का अधिकार प्राप्त है। गर्भवती व स्तनपान देखभाल करने वाली माँ संवेदनशील होने के बावजूद किसी भी समाज में अत्यधिक महत्वपूर्ण कार्य करती है। राजनीतिक रूप से परिवार संगत।
होता है क्योंकि यही मानव पैदा होते हैं व बढ़ते हैं। माता-पिता बच्चों का लालन पालन करके उन्हें उत्तरदायी नागरिक बनाने के लिए शिक्षित करके वे समाज के मुख्य कार्य करते हैं। माता-पिता का स्थान कोई भी नहीं ले सकता। इसीलिए हम कहते हैं कि परिवार समाज की आधारभूत इकाई है। सम्मेलन, कन्वेंशन की धारा तीन में वर्णित है कि बच्चे का सर्वोत्तम हित प्राथमिक विचारणीय विषय होगा। कानूनी रूप से नियंत्रणकारी कन्वेंशन ने बच्चे को अपने माता-पिता के प्रति अधिकार के संबंध में कोई संदेह नहीं छोड़ा। बच्चे को न केवल अपने माता-पिता के बारे में जानने का अधिकार है बल्कि उसे उनके द्वारा लालन-पालन किए जाने के भी अधिकार हैं। बच्चे के सर्वोत्तम हित का यही तात्पर्य है। इसका निहितार्थ यह भी है कि केवल बच्चा पैदा करने के लिए विवाह करना अन्यायपूर्ण परस्पर विरोधी अंतर्राष्ट्रीय कानून है। ऐसे सैकड़ों मामले हैं जहां विवाह बंधन, सहवास और सेक्स कार्यकर्ताओं द्वारा पैदा हजारों बच्चे पैदा किए जाने के बाद उन्हें अपने जीवनयापन की व्यवस्था स्वयं करने के लिए सड़कों पर छोड़ दिया जाता है। एच् आई वी संक्रमित पुरुष व महिला जिनका स्वास्थ्य पहले से ही खतरे में, उनके लिए बच्चे को जन्म देना बच्चे के सर्वोत्तम हित में नहीं होगा। इसी प्रकार कुछ देश जो समलिंगी को एक साथ रहने की अनुमति देते हैं, उनके द्वारा बच्चों को गोद लेने से बच्चे के सर्वोत्तम हित की सुरक्षा किस प्रकार होगी? परिवार को पुनः परिभाषित करने के प्रयास। कई देशों में कई ऐसे प्रभावी समूह व व्यक्ति हैं जो परिवार की संकल्पना को पुनः परिभाषित करना चाहते हैं। वे इस संकल्पना में पारंपरिक माता-पिता बच्चों के परिवार के रूप में समान कानूनी स्तर के साथ गोद लिए या गोद लिए बिना समलिंगी संगम, अपने या दत्तक बच्चों वाला एकल माता-पिता, विवाह से पैदा हुए बच्चों, विधवा बटा विधुर को नहीं, दरपत्ति के रूप में सहवास के लिए रहने वालों यहाँ तक कि जानवरों के दत्तक को भी शामिल करना चाहते हैं। इनमें से अधिकांश परिवार संरचना के अंतर्गत अन्यगमन में व्यभिचारी यौन, विवाह पूर्ण यौन और मात्र आत्मतुष्टि के लिए यौन के साथियों के अन्य रूप को स्वीकृति देते हैं। निस्संदेह ये सभी सड़कों पर रहने वाले पुरुष के लिए भ्रामक स्थितियां हैं। सामाजिक वैधता का अनिवार्यतः कानूनी वैधता से कोई संबंध नहीं है। अल्पसंख्यक समूहों को अपने आप मानव अधिकारों को दुर्बल बनाने वाले भाग की अनुमति प्रदान नहीं की जानी चाहिए। यह तो स्पष्ट ही है कि कोई भी राजनीतिक अधिसंख्यक या अल्पसंख्यक समूह समाज के सबसे संवेदनशील समूह अर्थात बच्चों के अधिकारों को।
परिवर्तित नहीं कर सकता। कुछ छोटे छोटे देशों के कानून के विचार व मत से सहमत होना उचित नहीं होगा। कानून में प्रत्येक मुद्दों पर सामाजिक प्रचलनों की यथार्थता और बहुमत अवश्य प्रतिबिंबित होना चाहिए। उदाहरण के लिए नॉर्वे में अनुमानतः 50 प्रतिशत बच्चे वैवाहिक गठबंधन से पैदा होते हैं। सांख्यिकीय रूप से यह तथ्य मानदंड बन सकता है। कुछ छोटे देशों के प्रभावी समूहों द्वारा तर्क प्रस्तुत किया जाता है कि कुछ अंतर्राष्ट्रीय अधिकार अपने राष्ट्रीय जनमत और परंपराओं के विरोधी हैं। बच्चे और उनके सुरक्षित आश्रय अर्थात परिवार को अपनी स्वार्थी और अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकारों की सुरक्षा के लिए राजनीतिक और कानूनी प्रक्रिया में तोड़मरोड़ नहीं की जानी चाहिए। परिवार क्या और बच्चों के अधिकारों के बारे में कोई भ्रांति नहीं होनी चाहिए। जो अधिकार बच्चों के हैं, वे वयस्कों के नहीं हैं और ये अधिकार वयस्कों के अधिकार से अधिक महत्वपूर्ण हैं। वयस्कों के विवाह करके परिवार बनाने के अधिकारों से हटकर राजनीतिक ध्यान बच्चों के माता-पिता के प्रति अधिकार और स्थायी पारिवारिक जीवन की ओर प्रवृत्त होने से यह परिणाम होगा कि चरम व्यक्तिवादियों को झुकना पड़ेगा। एक। चार। भारतीय संदर्भ में पारिवारिक जीवन। समाज परिवारों के छोटे समुदायों का समूह है जो एक साथ रहते हैं और अपने विकास व उत्तरजीविता के लिए एक दूसरे को सहयोग देते हैं। परिवार व्यक्ति का सबसे छोटा समुदाय है जिसमें वयस्क पुरुष और महिला होते हैं, जो विवाह की संस्था द्वारा एक साथ रहने, बच्चे उत्पन्न करने, उनका पालन पोषण करने और शिक्षित करने का मुक्त समझौता करते हैं। ऐसे कई कार्य भी होते हैं जिनके लिए माता-पिता को दूसरे परिवारों, विशेष रूप से सगोत्र दायरे और समाज से सहायता की ज़रूरत होती है। परंपरागत भारतीय परिवार में अभी भी संयुक्त परिवार है। जब पुत्र और पुत्रियों का मातृवंशीय का विवाह हो जाता है तो वे परिवार को छोड़कर नहीं जाते, वे अपनी पति बटा पत्नी और बच्चों के साथ उसी परिवार में रहते हैं। संयुक्त परिवार एक कुटुंब की तरह है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति अपनी अपनी भूमिका से अवगत होता है और ज़रूरत के समय अन्य सदस्यों की सहायता और एकता का ख्याल रखता है। बच्चे व नाती पोते माता पिता का सम्मान करते हैं और उनकी आज्ञा का पालन करते हैं। माता पिता की सत्ता सर्वोच्च होती है। हालाँकि भारतीय परिवारों में अधिकांश परिवार पितृवंशीय स्वरूप के हैं, लेकिन केरल के नियर और मेघालय के खासी जैसे कुछ ऐसे परिवार हैं जो परंपरागत रूप से मातृवंशीय स्वरूप का अनुसरण करते हैं। अधिकांश भारतीय घरों में अपने बच्चे के लिए जीवन साथी ढूँढने का दायित्व माता-पिता का ही होता है। इसे प्रायः उनके परम पावन कर्तव्य के रूप में देखा जाता है।
ऐसी स्थितियों बहुत ही कम ही होती हैं जब युवा अपने जीवन साथी स्वयं चुनते हों। ऐसे विवाह अधिकांशतः कम प्रशिक्षित ग्रामीणों की तुलना में शिक्षित नगरवासियों में पाए जाते हैं। परिवार द्वारा तय विवाह में माता पिता पुत्रवधू बटा दामाद के परिवार की पृष्ठभूमि, उसकी वित्तीय, सामाजिक, धार्मिक और शैक्षणिक प्रस्थिति बटा स्तर को भी ध्यान में रखते हैं। इस तरह विवाह में दोनों परिवारों और बच्चों की पूर्ण सहभागिता होती है और जो प्रायः विश्वास के साथ अपने माता पिता की पसंद को स्वीकार कर लेते हैं। बेहतर शिक्षा और नौकरी के अवसरों के प्रभाव स्वरूप और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के संपर्क में आने के फलस्वरूप आज की युवा पीढ़ी अपने माता पिता के अधिकार, सत्ता, आज्ञा को आँख मूंदता स्वीकार नहीं करता। वे अपेक्षाकृत अधिक आज़ादी और आत्मनिर्भर की खोज में हैं। जीवन साथी चुनने के संदर्भ में आज का युवा अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने और अपने निर्णय स्वयं लेने के लिए ज़्यादा आज़ादी चाहता है। औद्योगिकरण, शहरीकरण, उपभोक्तावाद, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से संपर्क तथा बेहतर व्यावसायी और वृत्तिक शिक्षा की उपलब्धता के परिणामस्वरूप तीव्र गति से बदल रहे सामाजिक परिदृश्य से पारिवारिक जीवन का प्रतिमान भी बदलावों के दौर से गुजर रहा है। ऐसे परिवर्तनों से देश के नगरों और गाँवों को भी प्रभावित हो रहे हैं। इन परिवर्तनों के साथ एक नए प्रकार का पारिवारिक जीवन उभर रहा है जो ज़्यादा आत्मनिर्भर है और ज़्यादा आत्मनिर्भर बनने के लिए संघर्ष कर रहा है। पहले की अपेक्षा ज़्यादा महिलाएँ शिक्षित हैं। ज़्यादा महिलाएँ परिवार व्यवस्था की अपेक्षा परिवार से बाहर नौकरियाँ कर रही हैं। अधिकांश महिलाएँ पहले की अपेक्षा बड़ी उम्र में विवाह करना पसंद करती हैं। महिलाएँ अपनी मान मर्यादा व प्रतिष्ठा के प्रति ज़्यादा सचेत हो रही हैं और परिवार तथा समाज में ज़्यादा आत्मनिर्भर व जिम्मेदार बनना चाहती हैं। वह पारिवारिक विषयों में बोलने और निर्णय लेने का अधिकार चाहती हैं और अक्सर परिवार के बाहर कैरियर की इच्छा रखती हैं। वस्तुतः भारत में स्थानीय राज्य तथा राष्ट्रीय स्तरों पर महिलाओं की राजनीतिक सहभागिता सहित उनकी सामाजिक स्थितियों को सुधारने के लिए कई कानून बनाए गए हैं। मूल्य प्रथा। भारत में संपन्न मूल्य प्रथा है। यह परंपरागत मूल्य प्रथा अभी भी महत्वपूर्ण है और इसे आसानी से समाप्त, लुप्त नहीं होने देना चाहिए। हालाँकि कई ऐसे प्रभावी समूह और उपभोक्तावाद एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के प्रसार से जुड़े मुद्दे हैं जो लोगों की जीवन शैली को प्रभावित करते हैं, लेकिन हमें ऐसे प्रभावों को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहिए।
1960 और 1970 के दशकों में उदारवादी विचारधाराओं द्वारा पश्चिमी देशों अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में मुक्त यौन, लोकहित पर व्यक्तिगत संतुष्टि, नारीवाद और परंपरागत परिवार प्रथा के अस्तित्व पर चुनौतियों के पक्षधरों में बहुत तबाही की गई थी। इसके परिणामस्वरूप विश्व के कई समाजों में परंपरागत परिवार प्रथा टूटी है। एकल अभिभावक परिवार बिना विवाह के एक साथ रहने, सहवास, समलिंगी संगम, तलाकशुदा और पिछले विवाह के बच्चों वाले पुरुष बटा महिला के साथ पुनः विवाह, दादा दादी का नाती पोतों के साथ रहना, वृद्ध आश्रमों, अनाथालयों और निराश्रय गृहों का आविर्भाव, नशा करने वाले परिवार, सेक्स उद्योग का प्रसार, सेक्स दुकानें, अश्लील साहित्य और सेक्स पर्यटन जैसे नए मॉडल, प्रतिमान उभर कर सामने आने लगे। इन सभी पहलों ने संपन्न पुराने रीति रिवाजों, प्रथाओं, नैतिकता, जीवन सिद्धांतों, चरित्र और मूल्य प्रथा को काफी क्षति पहुंचाई है। पारिवारिक जीवन और संबंधों के नए प्रतिमान नई पीढ़ी की अपेक्षाओं और ज़रूरतों की पूर्ति के लिए अनिवार्य है। हो सकता है आज के युवा के सम्मुख पुराने तैयार रिवाजों, प्रथाओं और परिवार के प्रतिमानों को रखना विवेकपूर्ण न हो, फिर भी उन्हें प्रतिष्ठित व शालीन जीवन के सकारात्मक पहलुओं, नैतिकता, मातृत्व, माता-पिता व बड़ों के प्रति सम्मान की भावना, यौन का सही अर्थ व लक्ष्य, विवाह और पारिवारिक जीवन के बारे में शिक्षित करना अत्यधिक महत्वपूर्ण तथा अनिवार्य है। इससे वे पारंपरिक मूल्यों का आधुनिक समय के साथ सामंजस्य स्थापित करके उनको व्यवहार में लाने के नए तरीके खोज सकेंगे। मूल्यों के चुनौती देने वाली प्रवृत्तियाँ। विश्वव्यापी समाज अपनी मूल्य प्रथाओं के संबंध में कुछ समूहों, घटनाओं और विकासात्मक पहलुओं से मिलने वाली अनेकों चेतावनियों का सामना कर रहा है, जिसका प्रभाव दूरगामी है। यह गर्व का विषय है कि भारतीय लोकतंत्र ऐसे चेतावनियों का मुकाबला करने के लिए तैयार है और अपने संपन्न मूल्यों और संस्कृति तथा परंपरागत प्रथाओं को सुरक्षित रखे, संजोए हुए है। जहां तक मूल्य प्रथा के संरक्षण का संबंध है, एक हजार मिलियन व्यक्तियों से भी अधिक वाला यह बृहत्तर लोकतंत्र शेष विश्व को एक प्रतिमान, उदाहरण प्रस्तुत कर रहा है और उनके लिए आशा की किरण है। पहले की अपेक्षा ज्यादा से ज्यादा महिलाएं शिक्षा प्राप्त कर रही हैं, नौकरियां कर रही हैं, देश के राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक विकास में शामिल हो रही है। निश्चित रूप से महिला सशक्तिकरण की प्रक्रिया ने देश में काफी सकारात्मक व नकारात्मक प्रवृत्तियों को जन्म दिया है, फिर भी अधिकांश जनसमुदाय अपनी जीवन शैलियों के प्रति अटल है और अपने पारिवारिक मूल्यों, नैतिक मूल्यों और धार्मिक प्रथाओं को जीवित रखे हुए है।
विज्ञान की उन्नति, शिक्षा, मीडिया, प्रौद्योगिकी और पश्चिम जीवन शैलियों के प्रभाव ने भारतीय समाज को भी कुछ प्रभावित किया है, जिसके फलस्वरूप पुरातन पद्धति को चुनौती देने वाली गैरमानव जातीय प्रथाएँ हमारे समाज में भी स्थान ले रही हैं। इससे विवाह पूर्व और विवाहेतर यौन, किशोर गर्भवतियों और गर्भपात, वेश्यावृत्ति, मानसिक बीमारी, नशीले पदार्थों का व्यसन, तलाक, विभिन्न यौन अभिविन्यास, एकल माता पिता वाले घरों, आत्महत्याओं और सुख मृत्यु की मांग जैसे मामलों में वृद्धि हुई है। हालाँकि ये सभी आज के समाज का हिस्सा ही है, फिर भी ये मीडिया के जरिए जो प्रभाव छोड़ते हैं, उससे युवा पीढ़ी पथभ्रष्ट हो रही है, जिसे समाज के लिए अनर्थकारी माना जा रहा है। इस पतनशील प्रवृत्ति का सामना करने के लिए लोगों को ऐसी सामाजिक समस्याओं के परिणामों के संबंध में शिक्षित करना जरूरी है। यह भी आवश्यक है कि उन विलीन हो रहे मूल्यों को भी रिकॉर्ड करे जो आने वाली युवा पीढ़ी के लिए स्मरण पत्र का काम करेंगे। परिवार सर्वव्यापक है। समाजशास्त्री परिवार को एक सर्वव्यापक सामाजिक संस्था के रूप में देखते हैं। यह मानव समाज का अनिवार्य हिस्सा है। सामान्यतः परिवार को व्यक्ति तथा समाज के लिए एक अच्छी चीज माना जाता है। व्यक्ति के संदर्भ में उसकी उत्तरजीविता वृद्धि और समाज में सार्थक रूप से जीवनयापन के लिए पारिवारिक जीवन जरूरी है। समाज की उत्तरजीविता और स्थायित्व परिवार में पैदा हुए और अच्छे नागरिक के रूप में पाले गए मानव पर निर्भर करती है। अतः परिवार के लिए विकल्प प्रस्तुत करने का कोई भी विचार वांछनीय नहीं होगा। हम 1960 के दशक में यूरोप और अमेरिका में महिला स्वतंत्रता को लिए आरंभ हुए आंदोलनों को देख चुके हैं। कुछ नारीवादी लेखक संस्था के रूप में परिवार की निंदा करने की हद को लांघ गए। हालाँकि ऐसे प्रयासों ने परिवार और उसके परंपरागत दृष्टिकोण की नींव को हिला दिया, लेकिन इससे कोई सकारात्मक परिणाम सामने नहीं आया। वास्तविकता तो यह है कि समाज में अव्यवस्था लाने में ही ऐसे प्रयासों का योगदान रहा जिससे तलाक दर में वृद्धि हुई, नैतिक मूल्यों में कमी आई, वृद्धों और बच्चों के अभाव हुआ और समाज के सर्वहित पर स्वच्छंद संभोग और व्यक्तिगत विचारों की वृद्धि हुई। इसका सार यही है कि परिवार के टूटने से समाज और मानव उत्तरजीविता की निरंतरता टूट, बिखर जाती है। एक।
पाँच। परिवार जीवन शिक्षा में विभिन्न प्रकार के मूल्यों के महत्व। संबंध और बंधन परिवार जीवन के केंद्र हैं। परिवार और घरेलू संगठना में परिवर्तन से लोगों की अपने संबंधों से उम्मीदों में बदलाव आया है। आज के संबंध सक्रिय हो गए हैं, व्यक्ति को इसे कार्यान्वित करना होगा। यह दूसरे लोगों का विश्वास जीतने पर निर्भर करता है। वस्तुतः विकसित देशों में अधिकांश यौन संबंधों और विवाहों का स्थायित्व अपने साथी से उसे जो उम्मीद है उसमें हुए इस परिवर्तन पर निर्भर करता है। संबंध व्यक्तियों के बीच संचार और सहयोग पर निर्भर करते हैं। भावात्मक संचार यौन संबंध पति पत्नी के बीच प्यार और माता पिता व उनके बच्चों के बीच प्यार का एक अभिन्न अंग है। हालाँकि विकसित देशों में इसमें अत्यधिक रूपांतरण हुआ है, लेकिन परंपरागत भारतीय समाज में ज्यादा बदलाव नहीं आया है। यहाँ ग्रामीण और शहरी दोनों ही क्षेत्रों के परिवारों के बीच काफी स्नेह और अत्यधिक पुष्ट संबंध विद्यमान है। हालाँकि भारतीय उपमहाद्वीप में पश्चिमी संस्कृति या जीवन शैली का प्रभाव को प्रबल होते देखा जा सकता है। विवाह और परिवार जीवन की सफलता और चिरस्थायित्व के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। स्वस्थ संबंध बटा रिश्तेदारी और बंधन को स्थायी रूप से बनाए रखने की योग्यता बटा बंधन की योग्यता विश्वसनीय प्यार के प्रारंभिक अनुभव पर निर्भर करती है। एक बच्चा जिसे अपने माता-पिता की एक दूसरे के प्रति और उसके प्रति वफादारी प्रतिबद्धता पर कभी संदेह न हुआ हो, उसमें सहज रूप से विश्वास व निष्पक्षता विकसित होगी। विश्व के कई देशों, हिस्सों में सेक्स को ऐसे रूप में प्रस्तुत करने के प्रयास हुए हैं जिसमें संबंधों के प्रति कोई सम्मान नहीं होता। ऐसे प्रयास मानव जाति की गरिमा को ठेस पहुंचाते हैं, उसे अपमानित करते हैं। वस्तुतः यह वैवाहिक संबंध के हृदय से पैदा होता है। समय के साथ साथ यह परिवार और अंततः समाज को दुर्बल बना देगा। पारिवारिक जीवन की शिक्षा का आशय है युवाओं को मानव के अर्थ का अन्वेषण करने, स्वयं को एक अद्वितीय देह के माध्यम से मूलभूत, तात्विक रूप से पुरुषोचित और स्त्रियोचित रूप में अभिव्यक्त करने में मदद करना, अपनी शरीर के माध्यम से एक व्यक्ति प्यार करने की अभिव्यक्ति भावना को पूर्ण रूप से व्यक्ति व उपभोग कर सकता है। जैविक संगम जिसके परिणामस्वरूप संतान पैदा होती है कि बिना परिवार का अस्तित्व नहीं हो, केवल महिला ही पुरुष के सहयोग और हिस्सेदारी से ही गर्भधारण कर सकती है। एक बच्चे के बढ़ने के लिए एक पिता, एक माता और एक घर का होना जरूरी है। यह एक असलियत है और प्राचीन समय से चला आ रहा सभी समाजों का।
शाश्वत अनुभव है। यह अवधारणा विवाह के अंतर्गत यौन संगम को नया मानव सृजित करने की क्षमता, सामर्थ्य रखने वाले के प्रति स्वयं को पूर्ण रूप से सौंपने के असाधारण कार्य के रूप में प्रस्तुत करती है। एक निष्ठावान संबंध सार्थक और फलदायक जीवन की ओर प्रेरित करता है। मातृत्व, पितृत्व, मातृपितृत्व। हम जानते हैं कि कानून और दिव्य प्रकृति का मानना है कि मानव प्रकृति निर्धारित है। इसमें दो लिंग, हिजड़े, किन्नर, इसका अपवाद है, होते हैं, जहां मानव और सामाजिक जीवन में परिवार एक स्वाभाविक और स्थिर संस्था है। अतः मातृत्व और पितृत्व अचल है और परिवार को पुनः परिभाषित नहीं किया जा सकता। विधवापन, वैधन्य या तलाक या संबंध विच्छेद के कारण एकल माता-पिता वाले परिवारों को छोड़कर यह सभी समाजों में एक मानक के रूप में विद्यमान है। वस्तुतः मातृत्व और पितृत्व मात्र जैविक विशेषताओं की अपेक्षा मानव सत्ता के आय पुरुषों के रूप यह ज्यादा विद्यमान है। माँ क्या है इसकी कोई पहचान नहीं है जब तक कि व्यक्ति को असली माँ का व्यक्तिगत अनुभव न हो। इसी तरह पितृत्व को भी पारिवारिक व्यवस्था में केवल प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा जाना जा सकता है। मातृपितृत्व मातृत्व और पितृत्व से भिन्न है। कई ऐसे हैं जो बहुत ही कम उम्र में ही माता और पिता बन जाते हैं। मानव केवल सजीव प्राणी है जिसमें व्यक्ति के व्यवहार के अधिकांश पहलुओं का मार्गदर्शन करने वाली अंतःनिर्मित क्रिया विधि का अभाव होता है। प्रतिभाओं, कौशलों और विचारों को विकसित करने के लिए व्यक्ति को दूसरों के साथ संबंधों का प्रयोग करना पड़ता है। व्यक्तिगत परिपक्वता प्राप्त करने के लिए वृद्धि हेतु यह एक अनिवार्य शर्त है। परिवार ही वह प्रथम परिवेश है जो व्यक्ति को सहज स्नेह व सहयोग के साथ दूसरों के साथ संबंध बनाने में सहायक होता है। व्यक्ति के जीवन में विपरीत लिंग वाले नए व्यक्ति के प्रवेश से एक नए प्रकार का संबंध और अनुभव विकसित होता है जो विवाह के रूप में पूर्ण होता है। वे दोनों के साथ मैं और तू को पीछे छोड़कर स्वयं को हम के रूप में परिवर्तित करते हैं। एक विश्वास और समझ बढ़ती है। अपनी अपनी आंतरिक भावनाओं, अनुभूतियों, मूल्यों और रुचियों को दर्शाते व आदान प्रदान करते हुए उनमें संकोच की भावना नहीं रहती। प्रत्येक व्यक्ति परिवार में पैदा होने के लिए बना है और नया परिवार बनाने के लिए आया है। एक व्यक्ति पारिवारिक जीवन एवं उसके दायित्वों को गंभीरतापूर्वक स्वीकार करके ही स्नेह, सम्मान और सेवा भावना के साथ दूसरों तक पहुंच सकता है। बच्चे पैदा करने की योजना बनाने, गर्भधारण करने और उन्हें पालने की खुशी व चिंताएं और।
परिवार के सामाजिक दायित्व और कर्तव्य दंपत्ति को स्वयं को विस्मृत करने, भूलने और दूसरों के ज्यादा और ज्यादा संबद्ध होने के लिए विवश करते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि उत्तरदायी मातृपितृत्व ही असली मातृपितृत्व है। व्यक्ति को अपने परिवार, पति पत्नी, बच्चों के समाज के प्रति उत्तरदायी बनना होगा। जीवन की संस्कृति। परिवार जीवन को संवर्धित करने के लिए कार्यनीति और तर्काधार की जरूरत है, क्योंकि नई प्रवृत्तियाँ व्यक्तिगत अधिकारों की मांग करती है। गोपनीयता सुविधा के आधार पर व्यक्तिगत अधिकार को मांगा जा सकता है और कुछ तो मूल अधिकारों के अंतर्गत व्यक्तिगत अधिकार की मांग कर रहे हैं। व्यक्तिगत अधिकारों की मांग सामान्य हित की चिंता को चला कर रही है। मरणांतक रोगियों को जीवन के बदले मृत्यु का वरण करने के अधिकारों से वंचित करना अमानवीय नहीं है। भारतीय संविधान और कानून सुख मृत्यु, सहज मृत्यु यूथेसिया की अनुमति नहीं देते। इसी तरह अजन्मे बच्चे के जीवन के अधिकार की सुरक्षा करने को महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। माता-पिता और युवा का कर्तव्य और जिम्मेदारी है कि वे गर्भधारण से लेकर प्राकृतिक मृत्यु होने तक मानव जीवन की सुरक्षा करें। गर्भपात में एक कमजोर और निराश्रय बच्चे की उन लोगों द्वारा नृशंस हत्या कर दी जाती है जिन्हें बच्चे को सर्वाधिक स्नेह व देखभाल करनी चाहिए, अर्थात माता-पिता और स्वास्थ्य देखभाल व्यावसायिक। कई युवा इस तथ्य से अनभिज्ञ हैं कि गर्भधारण करने पर नए जीवन की रचना होती है। गर्भधारण निषेचन के समय से प्रारंभ होता है, अर्थात जिस क्षण पिता का शुक्राणु और माता की अंड कोशिका मिलती है। स्वार्थी लोग इसकी कई व्याख्याएँ कर सकते हैं, लेकिन वैज्ञानिक रूप से यह स्पष्ट है कि गर्भधारण से अभिप्राय निषेचन है, न कि रोपण से। रोपण निषेचन के लगभग पाँच दिनों पश्चात होता है। युग्मनज किसी भी सजीव की तरह बढ़ना प्रारंभ कर देता है। यह मानव है क्योंकि निषेचन के समय मिलने वाले गुणसूत्र मानव पिता और मानव माता के होते हैं, न कि किसी अन्य सजीव जाति के। विश्व में कई ऐसी जीवन विरोधी शक्तियों मानव अधिकारों के उल्लंघन के लिए औचित्य और सामान्य हित पर व्यक्तिगत हितों के लिए अपने संघर्ष के लिए तर्काधार प्रस्तुत करने का प्रयास कर रही है। अतः यह उपयुक्त होगा कि गर्भपात कराने या सुखद मृत्यु का वरण करने की व्यक्तिगत आज़ादी संबंधी झूठे प्रचार के माध्यम से ऐसे जन विरोध होने के बावजूद युवाओं को जीवन की संस्कृति के बारे में सिखाएँ। स्वतंत्रता एक दिव्य भेंट है और हमारी पूरी तरह से यह जिम्मेदारी है कि हम इसकी मांगों।
के अनुरूप जीवन जिए। विकसित देशों के कुछ लोगों के बीच सहवास की प्रवृत्ति पाई जाती है। ऐसी प्रवृत्तियाँ कुछ हद तक विवाहों का स्थान ले रही है। इन प्रवृत्तियों को परिणामस्वरूप तलाक की दर बढ़ी है, गर्भपात और विवाह बंधन से पैदा होने वाले बच्चों की संख्या में वृद्धि हुई है। कुछ देशों ने समलिंगी विवाहों को कानूनी जामा पहना दिया है। ऐसे समाजों में समलैंगिक विवाहों और समलिंगी बंधनों में रहने वाले लोगों को परिवार का दर्जा दिलाने के लिए प्रमाणक समूह, गुट है ताकि केवल स्वाभाविक और पारंपरिक परिवारों के लिए बनाए गए लाभों से समलिंगी दंपत्ति भी लाभान्वित हो सकें। अभी तक भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 377 के अंतर्गत समलिंगी कार्य एक आपराधिक कार्य है। हाल ही में इस धारा को रद्द करते हुए एक गैर सरकारी संगठन द्वारा दिल्ली उच्च न्यायालय में दायर की गई जनहित याचिका को खारिज कर दिया गया। सितंबर 2004। भारतीय विधि आयोग ने पाया कि सामान्यतः भारतीय समाज ने समलैंगिकता को अस्वीकृति दी है और समलिंगी कार्य को आपराधिक कृत्य के रूप में मानने की पुष्टि के लिए यही पर्याप्त है, भले ही वयस्क इसे गुप्त रूप से करते हैं। न्यायालय की कार्यवाही के दौरान यह कहा गया कि जब सरकारी नागरिक समाज में नैतिकता को नियंत्रित नहीं कर सकी तो कानून को ही लोकनैतिकता और समाज को हानि पहुँचाने वाली चिंताओं को अभिव्यक्त व प्रतिबिंबित करना पड़ा। यदि इस ओर ध्यान नहीं दिया जाता तो कानून के लिए जो थोड़ा बहुत सम्मान बचा है वह भी समाप्त हो जाएगा, क्योंकि तब कानून अपनी वैधता खो चुका होगा। यह तो सभी को ज्ञात है कि समलिंगी विवाह प्रकृति के विरुद्ध है। यह नए मानव जीवन के संबंध में यह बंधन है। यह नैतिकता के विरुद्ध है। एक अच्छे समाज को बनाए रखने के लिए नैतिक पर्यावरण का होना जरूरी है। तथापि यह एक सच्चाई है कि विभिन्न संस्कृतियों के लोगों भिन्न भिन्न यौन अभिविन्यास है। हमारा उद्देश्य ऐसे व्यवहारों की निंदा करना नहीं, लेकिन यह समझना है कि समाज इसे कैसे ग्रहण, स्वीकार करता है जो जीवन शैलियाँ तलाक समलिंगी संगमों, सुखद मृत्यु को बढ़ावा देती है और गर्भपात की दरों को बढ़ा रही है, उससे परिवार की सुदृढ़ आधारशिला को हिलाया जा रहा है। परिवारों में बच्चों की संख्या कम है और वृद्धों की आबादी बढ़ रही है, जिसे युवाओं का समर्थन नहीं मिलेगा। ऐसे प्रवृत्तियों का विरोध करने और मूल्य आधारित समाज को बचाए रखने के लिए जीवन की संस्कृति को बढ़ावा देने की आवश्यकता है, न कि मृत्यु की संस्कृति को। हमारी जीवन की संस्कृति ऐसी होनी चाहिए सद्गुणों को बढ़ावा मिले। बंधन की योग्यता को ऐसी संस्कृति की जरूरत है जिसमें युवक व युवती यौन अंतरंगता को बढ़ाने से पूर्व वैवाहिक बंधन में बंधने का इंतजार करें।
जिस व्यक्ति के साथ बंधना है ऐसे सही व्यक्ति के लिए वचनबद्धता और प्रतिज्ञा स्थायी और खुशहाल यौन, वैवाहिक जीवन और सुदृढ़ परिवार बंधन का आधार है। ऐसी नकारात्मक प्रवृत्तियों का विरोध करने और पारंपरिक भारतीय परिवार की समृद्ध विरासत और मूल्यों को सुरक्षित रखने के लिए जीवन की संस्कृति को संवर्धित करने की ज़रूरत है, न कि मृत्यु की संस्कृति को। हमारी जीवन संस्कृति ऐसी होनी चाहिए जिनमें सद्गुणों को बढ़ावा मिलता हो। बंधन की योग्यता के लिए ऐसी संस्कृति की ज़रूरत है जिसमें युवा पुरुष व युवतियों यौन संपर्क में आने से पहले विवाह होने का इंतजार करें। अनियत प्रयोग जिनकी ओर आज का युवा अग्रसर है, उनके द्वारा मिलते वाले घाव और भावात्मक दाग उन्हें काफी हद तक स्थायी बंधन की संभावना से वंचित रखते हैं। वचनबद्धता और जिसके प्रति वचनबद्ध होते हैं, ऐसे सही व्यक्ति मिलने की इंतजार करना स्थायी, खुशहाल यौन जीवन, वैवाहिक जीवन और सुदृढ़ पारिवारिक बंधन का आधार है। अच्छे पारिवारिक जीवन हेतु समुदाय के साथ अधिक से अधिक सहयोग करने की ज़रूरत है। समाज की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए स्थायी पारिवारिक जीवन के संवर्धन हेतु सरकार और विभिन्न सामाजिक व्यवस्थाओं को प्रोत्साहित करने के लिए एक मुक्त नीति का होना ज़रूरी है। एक छह सारांश। इस इकाई में हमने विभिन्न दृष्टिकोणों से पारिवारिक जीवन की संकल्पना पर चर्चा 1948 की संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार घोषणा और उन्नीस सौ नवासी के बाल अधिकार संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन दो अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज है जो परिवार की संकल्पना और महत्व के बारे में विश्व के समुदाय की विचारधारा को प्रतिबिंबित करते हैं। संयुक्त राष्ट्र घोषणा में परिवार को समाज की एक सहज और मूल समूह इकाई के रूप में परिभाषित किया है, जिसे समाज और राज्य द्वारा सुरक्षा का अधिकार प्राप्त है। हमने विभिन्न प्रभाव समूहों द्वारा परिवार की संकल्पना को परिभाषित करने के कुछ प्रयासों की भी चर्चा की जो समाज के कुछ वर्गों को स्वाभाविक और परंपरागत परिवार को उपलब्ध लाभों को भी प्राप्त करना चाहते हैं। इस इकाई में चर्चा के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में से एक क्षेत्र है परिवार की सामाजिक संस्थाओं, विवाह तथा परिवार, सगोत्र और विवाह के बीच अंतःसंबंध। भारतीय संदर्भ में पारिवारिक जीवन पर चर्चा का अन्य क्षेत्र था। परंपरागत भारतीय परिवार अभी भी संयुक्त परिवार है जहां बच्चे और बूढ़ों को सुरक्षा व देखभाल प्राप्त होती है, जिसका कि कई देशों में पतन हो रहा है। परिवार मूल्यों और मूल्यों में परिवर्तनशील प्रवृत्तियों के बारे में चर्चा का प्रयास किया गया, जिसके परिणामस्वरूप विश्व भर में सामाजिक परिदृश्य तेजी से बदल रहा है। विवाह और बंधन को सफल और चिरस्थायी विवाह तथा पारिवारिक जीवन की कुंजी बनाया गया है। चर्चा जीवन संस्कृति और मृत्यु संस्कृति के बीच संतुलन का पता लगाने के साथ समाप्त हो जाती है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ।